बहुत बहुत स्वागत है आप सबका Rakhi ki Paathshaala चैनल में। सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को भी दबाइए। लाइक शेयर करिए।
आज का मेरा टॉपिक है रक्त परिसंचरण तंत्र। बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है, आप इसे जो है वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। रुधिर परिसंचरण, ब्लड सर्कुलेशन कैसे क्या होता है पूरा जो है बताया हुआ है इस वीडियो में, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। देख लेते हैं कुछ मेन पॉइंट, जैसे इसमें धम, धमनी का क्या काम होता है। तो जो धमनी होती है वो क्या करती है, शुद्ध रक्त ले, उसका जो कार्य होता है शुद्ध रक्त ले जाना हृदय से शरीर के अंग तक। जो धमनी होती है वो शुद्ध रक्त को लेके जाती है हृदय से शरीर के अंग तक। फिर जो सीरा होता है वो क्या करता है, वो क्या करता है, जो अशुद्ध रक्त होता है उसको लाता है हृदय में शरीर के अंग से, जो सीरा होता है। और फिर जो पल्मोनरी, जैसे ही पल्मोनरी शब्द जुड़ जाता है धमनी के साथ तो कार्य जो है उल्टा होने लगता है। पल्मोनरी धमनी ये क्या करती है, अशुद्ध रक्त, जो अशुद्ध रक्त होता है ये कहाँ ले जाती है, ये हृदय से, ये हृदय से ले जाती है अशुद्ध रक्त हृदय से फेफड़ों तक। ये जो पल्मोनरी धमनी होती है अशुद्ध रक्त ले जाती है हृदय से फेफड़ों तक। फिर जो पल्मोनरी सिरा होता है, ये जो पल्मोनरी सिरा होता है ये क्या करता है, ये शुद्ध रक्त, यहाँ पे पल, ये जो सिरा था ये अशुद्ध रक्त ले जाता था हृदय से शरीर के अंगों तक, और हृदय से ये ले जाता था हृदय में शरीर के अंग से। और ये जो पल्मोनरी सिरा है ये शुद्ध रक्त, इसका क्या कार्य होता है, शुद्ध रक्त लाना फेफड़ों से हृदय तक। वैसे आपको समझ में आया, आ गया होगा कि जो धमनी होती है उसका कार्य होता है शुद्ध रक्त ले जाना हृदय से, और जो सिरा होता है उसका क्या कार्य होता है, अशुद्ध रक्त लाना हृदय में। और पल्मोनरी, जो पल्मोनरी होती है आ, वो पल्मोनरी धमनी जो होती है अशुद्ध रक्त ले जाना हृदय से फेफड़ों तक, और जो पल्मोनरी सिरा होता है वो सक, जो शुद्ध रक्त होता है उसे जो है लाना फेफड़ों से हृदय तक। ये आप डायग्राम देख सकते हैं, इसमें जो ये, आ, ये, ये जो तीन वाल्व लगे हैं इसे कहते हैं ट्राइकस्पिड वाल्व और इसे कहते हैं बाइकस्पिड वाल्व, ये जो टू लगे हुए हैं। और ये जो है ओर्टा और ये एस वी सी का मतलब है सुपीरियर वेना कावा और आई ये इंफीरियर वेना कावा। और ये है पल्मोनरी आर्टरी जो हमने बताया, पल्मोनरी धमनी जो, ये जो होती है ये अशुद्ध रक्त, इसका कार्य होता है अशुद्ध रक्त ले जाना हृदय से फेफड़ों तक, इस, इसका पल्मोनरी आर्टरी का। फिर है ये पल्मोनरी वेन, पल्मोनरी सिरा, तो ये क्या करती है, शुद्ध रक्त लाना फेफड़ों से हृदय तक, ये पल्मोनरी वेन। और ये हृदय के जो होता है हार्ट के फोर चैम्बर्स, एक दो, ये यहाँ से एक दो तीन चार, मतलब ये चार चैम्बर हो गए, ये डिवाइड है। तो चलिए अब देख लेते हैं। ऐसे ही देखिए मैंने बताया ये जो एक दो है ये आर्टरी है अलिंद, यानी कि जो आ, आ, ये वन टू थ्री यानी ऊपर वाला जो आर्टरी है और नीचे के जो है वेंट्रिकल है। तो आ, इधर हो गया लेफ्ट और इधर राइट, ये आ, ये हो गया लेफ्ट आर्टरी और ये हो गया राइट आर्टरी, और ये लेफ्ट वेंट्रिकल और ये राइट वेंट्रिकल, मतलब कि ये बायां अलिंद और ये दायां अलिंद, और ये बायां निलय और ये दायां निलय। चलिए अब यहाँ पर देखते हैं कि ब्लड सर्कुलेशन कैसे होता है, कैसे क्या इसमें होता है। चलिए इसको जानने से पहले कुछ महत्वपूर्ण बिंदु जान लेते हैं। जो हृदय होता है, हृदय का भार लगभग 300 ग्राम होता है। यह शरीर का सबसे व्यस्त अंग होता है। और जो हृदय के संकुचन और शिथिलन को सम्मिलित रूप से हृदय की धड़कन कहते हैं। सामान्य अवस्था में जो मनुष्य का हृदय होता है वो एक मिनट में बहत्तर बार धड़कता है। और मेन पॉइंट जो हृदय की मांसपेशियों को रक्त पहुंचाने वाली वाह जो वाहिनी होती है उसे कहते हैं कोरोनरी धमनी। क्या होता है कि अगर कोरोनरी धमनी में रुकावट होने पर हृदयाघात यानी कि हार्ट अटैक होता है। तो जो आर्टरी होती है धमनी, उसमें ऑक्सीजन युक्त शुद्ध रक्त होता है और जो वेन यानी कि सिरा होती है ऑक्सीजन विहीन रक्त होता है यानी कि डीऑक्सीजनेटेड रक्त होता है, उसमें ऑक्सीजन युक्त रक्त होता है। चलिए देखते हैं कि ब्लड सर्कुलेशन कैसे होता है। अब हम समझते हैं रुधिर परिसंचरण होता कैसे है। तो जब हमारे ऑर्गन्स में सी ओ टू वाला ब्लड ज़्यादा हो जाता है तो तो क्या होता है कि ब्लड सर्कुलेशन की प्रोसेस होती है। तो क्या होगा, सबसे पहले क्या होगा, जो ऑर्गन से पहले ब्लड जाएगा छोटी छोटी वेंस में, यानी कि सीरा में। तो फिर वहाँ से क्या होगा, वेंस ब्लड को आ, लेकर जाएंगे लार्जेस्ट वेन के पास। लार्जेस्ट वेन को कहते हैं वेना कावा। एक ये जो वेना कावा होती है तो ये एक होती है सुपीरियर वेना कावा और एक होती है इंफीरियर वेना कावा। ये जो यहाँ पे मैंने बताया था ये सुपीरियर वेना कावा और ये इंफीरियर वेना कावा, यही। तो फिर क्या होता है, ये सुपीरियर वेना कावा और इंफीरियर वेना कावा, इनमें इम्प्योर ब्लड आता है। तो जो जब हृदय में जब हृदय में जो है रुधिर आता है तो इम्प्योर आता है। हृदय में कौन लेकर आता है, तो सिराएं जो राइट आर्टियम में जो है उसे लाती हैं।
ये जो राइट आर्टियम से बड़ी वेंस जुड़ी होती है, इन्हीं से क्या होता है कि ये रुधिर, ये जो वेंस जुड़ी होती हैं इन इन इनको वेना कावा कहते हैं, लार्जेस्ट वेना कावा। दो इसलिए होती हैं कि जो है ऊपर वाली क्या होती है सुपीरियर वेना कावा और नीचे वाली इंफीरियर वेना कावा। तो सिराएं, छोटी सिराएं जो होती हैं, छोटी छोटी सिराएं, वो रुधिर को लाकर बड़ी वेना कावा में छोड़ देती हैं। फिर वेना कावा जो राइट आर्टियम से जुड़ी होती है तो वो इम्प्योर ब्लड पहले दाएं अलिंद में जाता है, जब वो पूरा भर जाता है, मतलब ये जो यहाँ से आएगा, जैसे ये दाएं अलिंद में, और ये पूरा भर जाएगा, जब इससे आएगा इनसे और ये पूरा भर जाएगा तो क्या होगा, ये जो ट्राइकस्पिड वाल्व है ये खुल जाएंगे। जब ये पूरा भर जाएगा तो ये खुल जाएंगे। फिर क्या होता है, जो इम्प्योर ब्लड होता है वो आता है राइट वेंट्रिकल में। राइट वेंट्रिकल भी जब पूरा भर जाता है तो क्या होता है, ट्राइकस्पिड जो है बंद हो जाती है। ये जब ये जब ये भी भर जाएगा तो ये जो वाल्व है ये बंद हो जाएंगे, तभी साउंड आती है लब, इसमें से आती है लब जब ये बंद हो जाते हैं, इसमें से आती है डब, लब डब। फिर क्या होता है, ब्लड अब यहाँ पर आ गया और जो ये भी पूरा भर गया। क्या होता है कि जो राइट वेंट्रिकल में भी एक वाल्व होता है, इसे कहते हैं सेमी ल्यूनार वाल्व। इस वाल्व में इम्प्योर जो ये वेल वाल्व होता है, इससे क्या होता है, पल्मोनरी आर्टरी जुड़ी होती है। पल्मोनरी आर्टरी कौन सी, जो मैंने बताया था कि जो अशुद्ध रक्त ले जाती है हृदय से फेफड़ों तक, वो इसमें क्या होती है, कनेक्ट होती है।
तो यह धमनी इम्प्योर ब्लड को फेफड़ों के पास लेकर जाती है। तो फेफड़ों का काम क्या होता है, जब ये फेफड़ों के पास लेकर जाती है, ये आप देख सकते हैं ये सेमी ल्यूनार वाल्व और ये यहाँ से ये पल्मोनरी आर्टरी जुड़ी होती। तो ये जो इम्प्योर ब्लड लेकर जा रही है ये पल्मोनरी आर्टरी, ऐसे ये इम्प्योर ब्लड लेके जाएगी कहाँ पे, लंग्स के पास। ये लंग्स के, के पास लेकर आई। तो आ, ये जो है फेफड़ों का काम होता है सी ओ टू आउट और ओ टू इन ये करना, यानी कि प्योर ब्लड हो जाता है। उसके बाद यहाँ पे मतलब प्यूरिफिकेशन की प्रोसेस होती है और ये शुद्ध हो जाता है। फिर क्या होता है, प्योर ब्लड, प्योर ब्लड हो जाता है। उसके बाद पल्मोनरी वेंस, जो मैंने पहले ही बताया कि जो पल्मोनरी सिरा होता है वो शुद्ध रक्त लाना फेफड़ों से हृदय तक। तो आप शुद्ध रक्त कौन लेके जाएगा, यानी कि ये पल्मोनरी वेन, पल्मोनरी सिरा। अब ये पल्मोनरी वेन जो है ये शुद्ध, शुद्ध रुधिर को लेकर जाएगी लेफ्ट आर्टरिया में ये। फिर क्या होता है, जब यहाँ पर ये लेके आए प्योर ब्लड तो ये भी पूरा भर गया। जब ये पूरा भर जाता है तो खुलता है क्या, बा, बाइकस्पिड वाल्व। ये बाइकस्पिड वाल्व खुल जाता है तो क्या होता है, ब्लड ये लेफ्ट वेंट्रिकल में भरने लगता है। और जब ये भी भर जाएगा, बायां निलय भर जाएगा तो बाइकस्पिड वाल्व क्लोज होता है। तो आ, कौन सी साउंड आती है, डब। तो यहाँ से क्या आई थी, लव डब। अब क्या होता है, जो आ, ये लेफ्ट वेंट्रिकल होता है, यहाँ से एक लार्ज आर्टरी कनेक्ट होती है जिसे क्या कहते हैं, ओटा, ओटा कहते हैं। या धमनी जो होती है, ये जो है, या धमनी क्या होती है, ये धमनी अपने से छोटी छोटी धमनियों को क्या करेगी, वे आ, या धमनी अपने से छोटी छोटी धमनियों को रुधिर देगी। और फिर वे धमनियाँ क्या करेंगी, वे धमनियाँ ब्लड को लेकर जाएंगी जहाँ से सी ओ टू वाला ब्लड आया था, यानी कि ओ टू वाला ब्लड लेकर जाएंगी ऑर्गन्स के पास। जो पहले मतलब अंगों से जो इम्प्योर ब्लड आया था, अब ये क्या करेंगी, प्योर ब्लड लेकर जाएंगी अंगों के पास। तो आ, जो सिरा होती है वो अशुद्ध रक्त हृदय में शरीर के अंग से लाती है और जो धमनी होती है वो आ, शुद्ध रक्त को ले जाती है हृदय से शरीर के अंग में। तो आप देख रहे हैं कि जो है इसमें जो धमनियाँ होती हैं वो आ, रक्त को ओ टू वाला जो ब्लड होता है उसको लेकर जाएंगी ऑर्गन्स के पास।
I hope आप सबको ये सब समझ में आया होगा कि ये ब्लड सर्कुलेशन कैसे क्या होता है, रुधिर परिसंचरण। Thank you so much for watching this video.